Hello friends, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग आज के स्टूडियो में crypto News के बारे में। तो फ्रेंड्स जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी सबको हम लोग कवर करने वाले हैं। तो चलो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं मार्केट के सेंटीमेंट के बारे में। तो यहाँ पे जो मीटर देखने को मिल रहा है जो कि फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का मीटर है, ये है आपको फ्रेंड्स 52 पे। कल के दिन की बात करें तो फ्रेंड्स कल भी ये लगभग इसी रेंज में था 51 पर, और ये फ्रेंड्स अभी चल रहा है न्यूट्रल रेंज में। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग चलते हैं ओवरऑल मार्केट कैप देख लेते हैं, साथ ही साथ अभी के टाइम पर ग्रोथ है या गिरावट है ये देख लेते हैं। उसके बाद से एक एक करके जो न्यूज होगी उसे हम लोग कवर करते चलेंगे जो भी इंपॉर्टेंट लगेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें अगर ओवरऑल मार्केट कैप की तो फ्रेंड्स ये है यहाँ पे 1.96 ट्रिलियन, और वहीं थोड़ा सा गिरावट देखने को मिल रहा है अभी के टाइम पे आपको 1.5% के करीब में। तो चलो फ्रेंड्स अब न्यूज़ को देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है यहाँ पे Hollywood star friends Ryan Reynolds के तरफ से है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये कह रहे हैं कि ये मानते हैं कि जो क्रिप्टो है ये इमर्जिंग प्लेयर की तरह पे इनको दिख रही है, बड़ी प्लेयर की तरह उभरते हुए इनको दिख रही है। तो फ्रेंड्स इस रिपोर्ट में और क्या क्या बातें इन्होंने क्रिप्टो से रिलेटेड कही है, चलो इसको जल्दी से फटाफट देखते हैं। तो फ्रेंड्स एक इंटरव्यू में इन्होंने जो बातें कुछ शेयर की है क्रिप्टो से रिलेटेड, उसके बारे में यहाँ पे नीचे में डिफाइन किया गया है। तो चलो फ्रेंड्स उसके बारे में हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो सबसे बड़ी जो स्टेटमेंट थी वो तो यही थी इनकी कि ये जो क्रिप्टो को है एक ह्यूज प्लेयर के तौर पे इन्होंने उसे कहा कि मतलब ह्यूज प्लेयर के तौर पे उभरते हुए दिख रहा है अभी के टाइम पे। साथ ही साथ अगर इनसे पूछा गया और भी कुछ जो क्वेश्चन है उसके बारे में इन्होंने क्या क्या आंसर दिया ये सब भी देखते हैं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे फिर से इन्होंने बोला it's been emerging for a long time as a huge player so I am not super surprise. इन्होंने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित नहीं हूँ because ये बहुत समय से मतलब एक लंबे टाइम से जो है लगातार इमर्ज हो रहा है, लगातार उभरते आ रहा है, लगातार डिमांड इसका बढ़ रहा है, ग्रो करते जा रहा है इस तरह से। और इनसे फ्रेंड्स ये भी पूछा गया कि आप क्रिप्टो करेंसी वगैरह में इन्वेस्ट वगैरह करते हैं कि नहीं करते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने बोला I don't really want to comment on that, the Hollywood actor replied when asked about. तो फ्रेंड्स इनसे जब पूछा गया तो इसके बारे में इन्होंने सिर्फ यही कहा कि मैं इसके बारे में जो भी कुछ भी मतलब बताना नहीं चाहते, कोई भी कमेंट वगैरह नहीं करना चाहते। मतलब इन्होंने इस बारे में कोई भी क्या कहते हैं रिवील नहीं कि कुछ भी डिस्क्लोज नहीं किया कि ये इन्वेस्ट करते हैं नहीं करते हैं, इस बात को इन्होंने नहीं खोलकर बताया। तो चलो फ्रेंड्स थोड़ा सा और नीचे आते हैं। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे थोड़ी बहुत जो बातें हैं उसे देख लेते हैं, उसके बाद बढ़ेंगे हम लोग अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स और कुछ बहुत बड़ी अपडेट इन्होंने मतलब जो है खुलासा नहीं किया क्रिप्टो को लेकर। यहाँ पे फिर से इन्होंने थोड़ा सा बात कहा, वो क्या था। तो फ्रेंड्स इन्होंने बोला कि लेब्रॉन पीस जो है, जो कि लेब्रॉन जेम्स एक तरह का crypto currency exchange crypto.com का जो कमर्शियल एड है उसमें ये स्टार है जो कि परफॉर्म किए हैं। तो मतलब इनका बस ये कहना है कि उसको बस ये एंजॉय करते हैं, बस छोटी मोटी बातें हुई थी। मेन बात बस ये था कि इन्होंने बोला कि क्रिप्टो एक ह्यूज प्लेयर के तौर पर उभर रहा है। इनसे पूछा गया आप क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट वगैरह किए हैं इसके बारे में कुछ भी, तो इन्होंने सीधे बोला कि मैं इसके बारे में कुछ भी बोलना नहीं चाहता। इन्होंने ना भी नहीं बोला, हाँ भी नहीं बोला। तो बस आपको जो समझना यहाँ समझ लो। अब बढ़ते हैं हम लोग अगले न्यूज़ के लिए।
तो फ्रेंड्स ये जो अपडेट है ये है फ्रेंड्स जेपी मॉर्गन की तरफ से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इनका कहना है global regulation urgently needed for banks to help client invest in crypto. तो फ्रेंड्स यहाँ पे इनका कहना है कि ग्लोबल तौर पे मतलब विश्व व्यापक रूप में जो रेगुलेशन चाहिए, जो फ्रेमवर्क चाहिए क्रिप्टो को लेकर, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अभी के टाइम पर बैंक के लिए, ताकि वो अपने जो क्लाइंट्स हैं उनको क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने के तौर पे हेल्प कर सकें। मतलब रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की बात कर रहे हैं और ये रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इनको ग्लोबली चाहिए कि ग्लोबल तौर पे ये काम करे। तो चलो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे अब बात करें तो फ्रेंड्स यही चीज़ों को फिर से यहाँ पे इन्होंने बोला है। और यहाँ पे फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ पे है कि we need a globally consistent regulatory framework, it's important that we get to a solution as quickly as possible. तो फ्रेंड्स इनका यहाँ पे कहना है कि जितना जल्द से जल्द हो सके हमको ये जो सॉल्यूशन है वो मिल जाए उतना ही अच्छा होगा। और यहाँ पे यही है कि इनको एक ग्लोबली रेगुलेटरी फ्रेमवर्क चाहिए किस तौर पे, तो वो क्रिप्टो के लिए, ताकि जो बैंक है वो ईजिली अपने क्लाइंट्स को क्रिप्टो में इन्वेस्ट करा पाए और हैंडल कर सके बिना किसी लार्ज कस्टमर के इन्वॉल्वेंस के, जैसा कि इनको बोला कि उसके बिहाफ पे चाहिए। तो चलो अब थोड़ा सा नीचे फ्रेंड्स आते हैं और कुछ कुछ जो बातें कही गई है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर देखो तो अकॉर्डिंग टू वेल्स फार्गो यहाँ पे है कि crypto currency has enter the hyper adoption phase. तो फ्रेंड्स इनका यह मानना है कि क्रिप्टो करेंसी जो है कि हाइपर एडॉप्शन फेज में अभी फिर से इंटर किया हुआ है। इस तरह से फ्रेंड्स इनका जो है ग्रोइंग डिमांड वगैरह पे देख लो तो a growing number of large institutions including hedge funds are interested in investing and gaining exposure to the crypto asset class. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये भी है कि बहुत लार्ज जो इंस्टीट्यूशंस हैं जिसमें से हेज फंड का इन्होंने नाम ले लिया जो कि वो भी इंक्लूड है, वो इंटरेस्टेड दिख रहे हैं किसमें, तो इन्वेस्टिंग करने में और क्रिप्टो एसेट क्लास से गेन करने में। तो चलो फ्रेंड्स बस यही सब बातें थी यहाँ पे और कुछ ज़्यादा यहाँ पे नहीं है। तो अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है यहाँ पे मास्टर कार्ड की तरफ से देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि Mastercard adds crypto consulting service. तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात किया जा रहा है कि मास्टर कार्ड है जो कि ऐड किया है कौन से फीचर को, तो क्रिप्टो कंसल्टिंग सर्विस मतलब कंसल्टिंग मतलब परामर्श वगैरह राय विचार करने वाला जो सर्विस है, in latest effort to boost crypto currency adoption. तो फ्रेंड्स ये क्यों किया है, तो अभी रिसेंट के प्रयास में इन्होंने ऐसा इसलिए किया, मतलब क्रिप्टो करेंसी के एडॉप्शन बढ़ावा देने के लिए ये जो इन्होंने कंसल्टेंसी वाला जो फीचर है, सर्विस है, इसको प्रोवाइड करने का सोचा है मास्टर कार्ड में। तो चलो थोड़ा सा नीचे में आते हैं और डिटेल में पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पता है पेमेंट जायंट है Mastercard is expanding its payment focused consulting service to include crypto currency. तो यहाँ पे पेमेंट फोकस्ड कंसल्टिंग सर्विस को ये जो है इम्प्रूव करने के लिए, एक्सपेंड करने के लिए, बड़ा और उसको फैलाने के लिए यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी को इंक्लूड कर रहे हैं। और यहाँ पे और भी कुछ बातें जो है नीचे में कही गई है उसे भी हम लोग अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या क्या शामिल है, जैसे कि जो फीचर की बात कही गई है वो कौन सी फीचर है, तो ये आपको कंसल्टिंग सर्विस है क्रिप्टो करेंसी के रिगार्डिंग जो कि इन्होंने ऐड किया है अपने मास्टर कार्ड में। तो यहाँ पे है it cover से क्या क्या करेगा फीचर में, तो a range of digital currency capability, जो क्षमता वगैरह है डिजिटल करेंसी का उसे इंक्रीज करने के। यहाँ पे फिर है फ्रॉम अर्ली स्टेज एजुकेशन यहाँ पे बात की जा रही है, साथ ही साथ risk assessments and bank wide Crypto and NFT strategy development to crypto cards and the design of crypto loyalty program. तो फ्रेंड्स ये जितने भी चीज़ मैंने अभी टर्म पढ़ी ये सब कुछ इस नए वाले फीचर में इन्होंने अपनी पहली श्रृंखला में ऐड किया है। इस तरह के फीचर पे ये लोग काम अब करना चाहते हैं। तो यहाँ पे साफ साफ बात बस ये है कि अगर ऊपर में पढ़े पहुँचे फ्रेंड्स यहाँ पे, तो यहाँ पे सबसे मेन बस इसमें सब कुछ निकल जा रहा है कि इन्होंने ये जो कंसल्टिंग सर्विस है इसे ऐड किया है ताकि ये चाहते हैं क्रिप्टो करेंसी एडॉप्शन को बूस्ट करना और ज़्यादा इसको बढ़ावा देना और ये ज़्यादा इंक्रीज हो। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही बड़ी पॉजिटिव अपडेट है, बहुत अच्छी अपडेट है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे Bank of Russia reports first successful digital rouble transfers between users. तो जैसा कि पता है फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि CBDC पे जैसे इंडिया में काम हो रही है, उसी तरह फ्रेंड्स यहाँ पे रसिया से CBDC के रिगार्डिंग रिपोर्ट आ रही है। और भी बहुत सारे कंट्री है जो CBDC पे काम कर रहे हैं, जो कि होता है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी। तो जैसे कि इंडिया का आपको पता है जो CBDC होगा जब लॉन्च किया जाएगा तो उसका नाम दिया जाएगा डिजिटल रूपी, उसी तरह ये है डिजिटल रूबल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इस रिपोर्ट में ये हो रहा है कि जो बैंक ऑफ रसिया इन्होंने रिपोर्ट जारी करके ये बताया कि इनका फर्स्ट सक्सेसफुल डिजिटल रूबल जो ट्रांसफर है किनके बीच, तो बिटवीन यूजर्स, ये मतलब सक्सेसफुली हो गया। मतलब जो ट्रायल वगैरह इन्होंने किया, जो भी लॉन्च वगैरह का जो भी इनका प्रोसेस था, इसमें इन्होंने ये जो काम है सक्सेसफुली कर लिया है यूजर्स के बीच में डिजिटल रूबल को ट्रांसफ़र करके। तो चलो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा इसी चीज़ को नीचे में जो बातें कही हैं उसमें हम लोग अच्छे से इसको पढ़ते हैं और समझते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे testing of digital rouble has started in Russia with the country central bank announcing the first complete transactions between individual wallet. तो फ्रेंड यहाँ पे जो डिजिटल रूबल का जो टेस्टिंग है, जो कि रसिया में जो इसके कंट्री का जो सेंट्रल बैंक है, उन्होंने अनाउंस किया कि पहला जो सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन है इंडिविजुअल्स के वॉलेट के बीच में वो यहाँ पे कंप्लीट कर लिया गया है। उसके अलावा फ्रेंड्स और जो बात नीचे कही गई है उसे फ्रेंड्स हम लोग अब देखना शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे है कि says its digital currency will create new opportunities for citizens, businesses and the Russian state. इनका कहना है कि इनका जो नया डिजिटल करेंसी है ये बहुत सारी अपॉर्चुनिटी जो है सिटीजन्स के लिए, वहाँ के जो बाशिंदे हैं उनके लिए, बिजनेसेस के लिए और रशियन स्टेट के लिए वो जो है क्रिएट करेगा, वो मौका लाएगा। तो चलो फ्रेंड्स अब इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़े तो यहाँ पे है कि 12 बैंक जो थे, मतलब लगभग 12 बैंक जो थे इस पायलट ग्रुप जो प्रोजेक्ट था इनका, इसके लिए इन्होंने अप्लाई किया था, जिसमें से 3 के बारे में बताया जा रहा है, 3 of them already connected their system, जो कि पहले से ही अपना सिस्टम जो था इसमें मतलब 12 में से 3 जो है कर लिए थे CBDC platform से। और इसमें फिर से बोला जा रहा है कि 2 of the bank have successfully completed, और इसमें से 2 जो बैंक है वो सफलतापूर्वक जो है कंप्लीट कर चुके हैं। क्या चीज़, तो डिजिटल रूबल का ट्रांसफ़र जो साइकिल है, जैसे एक जो प्रोसेस है पूरा, उस प्रोसेस को किसके बीच में ये तो मतलब ट्रांसफ़र किया गया है डिजिटल रूबल, तो clients using mobile banking application. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये सब बातें कही जा रही है। तो मेन बात जो थी वो मैंने लगभग आपको यहाँ पे बता दी है। तो चलो फ्रेंड्स अब देखते हैं मार्केट में और भी कोई अगर इंपॉर्टेंट न्यूज है तो उसे भी कवर कर लेते हैं साथ ही साथ।
तो फ्रेंड्स इस न्यूज़ की बात करें तो फ्रेंड्स ये जो है रेड बुल रेसिंग का यहाँ पे है, जो कि यहाँ पे दिखा रहा है कि इन्होंने जो है पार्टनरशिप किया किसके साथ, तो बाइबिट के साथ, जो कि आपको पता है एक क्रिप्टो एक्सचेंज है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि F1 team says कि it's the largest per annum crypto sports deal to date. तो इनका कहना है कि ये अभी तक का F1 मतलब ये जो स्पोर्ट्स सीरीज है इनका अभी तक का सबसे बड़ा क्रिप्टो डील है, ये जो पार्टनरशिप की गई है। थोड़ा सा अब इसी के बारे में जो डिटेल नीचे प्रोवाइड किया गया उसे थोड़ा सा पढ़ लेते हैं और थोड़ा सा डाउट जो है या जो भी ये सब बातें क्लियर हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो कि रेड बुल रेसिंग ने अनाउंस किया कि क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज प्लेटफॉर्म जो है कौन, तो बाईबिट, इन्होंने प्रिंसिपल टीम पार्टनर के तौर पे इनके साथ क्या किया है, तो पार्टनरशिप किया है। और यहाँ पे है अनाउंसमेंट के हिसाब से, और जो RBR मतलब रेड बुल रेसिंग का कहना है कि ये अभी तक का क्रिप्टो करेंसी का जो मतलब स्पोर्ट्स सीरीज में जो डील है ये अभी तक का सबसे बड़ा डील है पार्टनरशिप का, जो कि RBR के तरफ से अनाउंसमेंट में बताया गया है। तो चलो फ्रेंड्स अब मुझे नहीं लगता और भी ज़्यादा इसके बारे में कुछ पढ़ने की हम जरूरत है। जो मेन अपडेट थी लगभग लगभग मैंने आपको बता दिया। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो लाइक कर दो फ्रेंड्स इस वीडियो को, साथ ही साथ चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, ताकि मेरे चैनल पे रोज़ाना सुबह में और शाम में crypto News के अपडेट आ जाते हैं। साथ ही साथ क्रिप्टो कॉइन से रिलेटेड जो मार्केट में नए अपडेट होते हैं उस पर भी वीडियो आते रहते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।